हेडिंग लगाया हैच एंड स्लैक साइकिल या सी फोर साइकिल या डाइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल, इसके बारे में हम लोग देखते हैं। इसका जो एक्सपेरिमेंट किया था, एक्सपेरिमेंट कौन सा है ना, प्लांट पर किया था, वही चीज हम लोग इसमें पहले स्टार्ट करते हैं, वहीं से हम लोग देखते हैं। पॉइंट देकर लिखना। देखो फर्स्ट रिपोर्टेड, सबसे पहले रिपोर्ट दिया था इन शुगर कैन और एक मेज, है ना, मेज मक्का, ये दोनों पर सबसे पहले इन्होंने एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट किया था और रिपोर्ट दिया था। और ये दोनों क्या है, डाइकॉट प्लांट है या मोनोकॉट प्लांट? बोलो, शुगर कैन क्या है, मोनोकॉट है या डाइकॉट है? और मेज मक्का कौन प्लांट है? थोड़े गधा सब है। देखो मोनोकॉट, दोनों मोनोकॉट है। इसमें दिया था also reported in Chenopodium और एक था एमर एमरेंथस, ये पौधा था। एक है, आ, देखो इधर मोनोकॉट प्लांट ये हो गया, शुगर कैन और मेज, उसमें सबसे पहले इन्होंने बताया था सी फोर साइकिल के बारे में, है ना, हैच एंड स्लैक बताया था। और दूसरा बार फिर से दिया था कैनोपोडियम और एमरेंथस, ये प्लांट है, और ये दोनों प्लांट क्या है, डाइकॉट प्लांट है, इसमें भी बताया था डाइकॉट प्लांट है। तो दोनों में दिया था मोनोकॉट और डाइकॉट, दोनों प्लांट पर एक्सपेरिमेंट किया था और दोनों में बताया था कि दोनों प्लांट में क्या होता है, सी फोर साइकिल होता है, या इसी को हम लोग बोलते हैं डाइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल, या वो अपना नाम पर रखा था दोनों साइंटिस्ट ने, है ना, हैच एंड स्लैक साइकिल, दोनों अपना नाम पर ये साइकिल के नाम रख। जैसे कैसे इससे पहले हम लोग कैल्विन साइकिल पढ़े थे तो कैल्विन क्या किया था, खोज किया था और उन्होंने अपना नाम पर रख लिया था। वैसे ही ये भी क्या है, हैच एंड स्लैक दोनों साइंटिस्ट है, इन्होंने भी क्या किया, सी फोर साइकिल दिया और ये अपना नाम पर रख लिया, हैच एंड स्लैक साइकिल अपना नाम पर रख लिया, ठीक है। चलो तो पहले सबसे पहले इन्होंने मोनोकॉट पर शुगर कैन और मेज पर एक्सपेरिमेंट किया था, उसके बाद डाइकॉट प्लांट में भी किया था, है ना, कैनोपोडियम और एमरेंथस, ये दोनों प्लांट का नाम है जो डाइकॉट प्लांट होता है। इन्हों ये दोनों पर ये क्या किया, अपना एक्सपेरिमेंट किया था। और एक्सपेरिमेंट के दौरान क्या क्या किया था सारा कुछ हम लोग देखते हैं। लिखेगा नीचे पॉइंट दे करके।
First CO2 acceptor is PEP, phosphoenol pyruvic acid. क्या हुआ बताओ, पूछ रहे हैं बताओ। इसमें लिखे हैं first CO2 acceptor is PEP, मतलब फॉस्फोइनॉल पायरुविक एसिड, ये कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सेप्ट करता है फर्स्ट। और इससे पहले हम लोग पढ़े थे Calvin cycle, C, C three cycle. बताओ, ऐ, बताओ सी थ्री साइकिल में फर्स्ट एक्सेप्टर CO2 acceptor कौन था? कोई नहीं बोलेगा, इधर बोलना है। ऐ चलो तुम बताओ, देखो ना तुमसे पूछे, हाँ बोलो, ये बात करते, चलो अब तुम ही बता दो, हम बोल रहे हैं कुछ बोले, क्वेश्चन आंसर दो। आए तुम बताओ, ये हल्ला करेगा ओकरे से पूछ देंगे। बताओ तुम बताओ क्या पूछे हैं क्वेश्चन, यही बताओ। तुम लोग क्वेश्चन सुना जी? बताओ, इतना पीछे सुन गया, एक हाथ आगे बताओ। हैं? R U D P R, R U B P है ना। चलो इसमें क्या है, देखो इसमें पेप है, पी पी है ना, फॉस्फोइनॉल पायरुविक एसिड। चलो आगे देखते हैं। First stable product is O A A, इसको हम लोग बोलते हैं oxalo acetic acid, acidic acid, acidic acid, इसको हम लोग लिखते हैं तो है ना C double O H. So the name of cycle, cycle तो the name of cycle C four cycle या इसी को di carboxylic carboxylic dicarboxylic acid cycle कहते हैं। उसमें क्या था? <clears throat> तीन कार्बन बाहर आ रहा था, इसीलिए उसको सी थ्री कार्बन कहते हैं। और यहाँ पर क्या है? ऑक्जेलिक एसिड में चार कार्बन, यहाँ देखो पीईपी है, पीईपी में तीन कार्बन होता है और ऑक्जेलो एसिटिक एसिड में चार कार्बन होता है। यहाँ लिख देते हैं नीचे ऑक्जेलो एसिड के नीचे चार कार्बन। और यहाँ से भी देख सकता है two C double O H है तो कितना दो दो करके बनाता है ना चार। ऐसे ये ये आ, बोलते हैं क्या डाई कार्बोक्सिलिक एसिड यहाँ इसका नाम है। लेकिन यहाँ पर क्या ऑक्जेलो एसिडिक एसिड में कितना कार्बन होगा? चार कार्बन होगा। और यहाँ पीपी में कितना? तीन कार्बन। ऐसे वहां भी हम लोग लिखे थे, वहां जो बताए थे फर्स्ट सीओ टू एक्सेप्टर कौन था? Are you B P या are U D P था। लेकिन वहां भी हम स्टेबल प्रोडक्ट बताए थे, क्या बना था? थ्री पीजीए, उसमें क्या था? तीन कार्बन निकलता था। थ्री पीजीए का मतलब फॉस्फेट ग्लाइकोजेनिक एसिड बताए हुए थे, है ना। तो सी थ्री साइकिल में स्टेबल प्रोडक्ट बना था थ्री पीजीए, और यहाँ पर क्या बना? ओ ए ए बना स्टेबल प्रोडक्ट। ओ ए का मतलब ऑक्जेलो एसिटिक एसिड। और यहाँ पर है ना फर्स्ट सीओ टू एक्सेप्टर कौन है? पीईपी, है ना। पीईपी का पूरा नाम फॉस्फोइनॉल पायरुविक एसिड, ये बना। वहां R U B P R U D P था। फर्स्ट स्टेबल सी थ्री में क्या था? First stable product three P G A बना था। और यहाँ पर क्या बना है? ओ ए ऑक्जेलो एसिटिक एसिड बना है। और वहां पीईपी में क्या था? पीपी कह रहे हैं, वहां <coughs> पीजीए था ना, थ्री पीजीए, उसमें तीन कार्बन था, तीन कार्बन निकलता है, इसीलिए उसको हम लोग सी थ्री साइकिल के नाम से भी जानते हैं। और यहाँ ऑक्जेलो एसिटिक एसिड में क्या है? चार कार्बन है, इसीलिए इसको सी फोर साइकिल के नाम से जानते हैं। या फिर इसको हम लोग है ना देख रहे हैं, लिखे हैं डाई कार्बोक्सिलिक एसिड, दो को हम लोग क्या बोलते हैं? डाई बोलते हैं ना, डाई। और कार्बोक्सिलिक एसिड का होता है सी डबल ओ एच होता है, तो इसमें क्या है? डाई कार्बोक्सिलिक एसिड, तो यहाँ हम नाम लिखे हैं डाई कार्बोक्सिलिक एसिड के नाम से भी इसको जानते हैं। तो इसका तीन नाम हो गया, कौन कौन? एक तो साइंटिस्ट अपना नाम पर ही दे दिया था हैच एंड स्लैक साइकिल, और दूसरा बात इसमें चार कार्बन निकलता है बाहर, इसीलिए इसको हम, चार कार्बन है ऑक्जेलो एसिटिक एसिड में, तो इसीलिए इसको हम लोग सी फोर साइकिल के नाम से भी जानते हैं। या फिर इसको हम लोग बोलते हैं डाई कार्बोक्सिलिक एसिटिक एसिड, तो उसके नाम से भी जानते हैं। तो तीन को नाम हो गया, तीनों नाम कैसे नाम पड़ा समझ में आया। अब इस कैसे साइकिल कैसा होता है वो हम लोग अब थोड़ा सा देखते हैं। पहले इसमें एक और पॉइंट हम लोग देख लेते हैं, अंतर थोड़ा सा है ना।
मेजोफिल क्लोरोप्लास्ट और बंडल शीथ क्लोरोप्लास्ट, ये दोनों मिल करके होता है सी फोर साइकिल। तो दोनों के में अंतर फिर पहले समझ लेते हैं, उसके बाद हम लोग देख लेंगे। तो इसमें लिखाना पड़ेगा क्या? लिखेगा पहला पॉइंट, लिखो, लिखते हैं, लिखो, ऐसे लिख सकता है ना कुछ। पहला क्या है? पहला कार्बन डाइऑक्साइड स्वीकृत कौन है? पीपी है, पिप है ना, लिख लो, लिखो। इस साइकिल में, इस साइकिल में प्रथम CO2 acceptor, प्रथम CO2 acceptor PEP है। प्रथम CO2 acceptor, acceptor मतलब स्वीकार करने वाला, एक्सेप्टर कौन है? पीईपी है। पीईपी का पूरा नाम फॉस्फोइनॉल पायरुविक एसिड, पीईपी है। इसका लिख लो, देखो इस साइकिल में अस्थाई उत्पाद, इस साइकिल में अस्थाई उत्पाद, अस्थाई उत्पाद ओ ए ए बनता है, ओ ए ए बनता है। लिखा ओ ए ए का पूरा नाम oxalo acetic acid, O A A बनता है। और इसमें, और इसमें, और इसमें चार कार्बन होता है, और इसमें चार कार्बन होता है, इसलिए इसे, इसलिए इसे C four cycle, C four cycle, C four cycle या dicarboxylic acid cycle, C four cycle या dicarboxylic acid cycle, dicarboxylic acid cycle के नाम से जानते हैं, के नाम से जानते हैं। तो समझ में आया? ये साइकिल सी फोर साइकिल कौन दिया था? कौन दिया था? हैच और ब्लैक, वो अपने नाम पर रखा है, ये दिया था। और कौन सा मोनोकॉट का कौन ऐसा प्लांट है जिस पर ये एक्सपेरिमेंट किया था? तो शुगर कैन और मेज। डायकॉट का कौन सा प्लांट है जिस पर एक्सपेरिमेंट किया था? तो कैनोपोडियम और एमरैंथस, है ना, ये दोनों डायकॉट प्लांट है, इस पर किया था। और इस सी फोर साइकिल में सी ओ टू एक्सेप्टर कौन है सबसे पहला? तो इसमें है पीईपी है। और इसमें स्टेबल प्रोडक्ट क्या बनता है? ओ ए ए बनता है। ओ ए का मतलब ऑक्जेलो एसिटिक एसिड। और इसका नाम सी फोर साइकिल क्यों पड़ा है? क्योंकि ओ ए ए में क्या है? चार कार्बन होता है, इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं सी फोर साइकिल। और इसका नाम है, है ना, टू लिखे ना, दो दो है और सी डबल ओ एच तो दो को हम लोग डाई बोलते हैं और सी डबल ओ एच है कार्बोक्सिलिक एसिड है, इसीलिए डाई कार्बोक्सिलिक एसिड तो डाई कार्बोक्सिलिक एसिड के नाम से भी इसको जानते हैं। समझ में आया? <coughs> यहाँ तक। उसके बाद इसमें प्रोसेस साइकिल पढ़ने से पहले इसमें दो जो चीज हमको काम में आएगा है ना, उसका पहले देख लेते हैं ये होता क्या। इसमें हम लोग को दो काम आने वाला है, एक है मेजोफिल क्लोरोप्लास्ट और एक है बंडल शीथ क्लोरोप्लास्ट। ये दोनों होता क्या है, ये दोनों में अंतर क्या है, ये पहले लिख लेते हैं और उसके बाद फिर हम लोग आगे साइकिल देखेंगे किस तरह से होता है। लिख लेगा, हेडिंग देना मेजोफिल क्लोरोप्लास्ट और एक साइड लिखेगा bundle sheath chloroplast, bundle sheath chloroplast, bundle sheath chloroplast. एकदम छोटा छोटा पॉइंट है, जल्दी जल्दी लिखना। स्मॉलर इन साइज, इसका साइज क्या होता है, स्मॉल होता है, इधर लिखना। लार्जर इन साइज, इसका साइज क्या होगा, बड़ा होगा, और इसका साइज क्या होता है, छोटा होता है। ग्राना इसमें क्या होगा, प्रेजेंट होगा, और इसमें ग्राना क्या होगा, एब्सेंट होगा। इसमें एंजाइम लिख लेते हैं, enzymes of Calvin cycle, Calvin cycle absent. जो एंजाइम है ना कैल्विन साइकिल में रहता है वो यहाँ पर क्या होगा, एब्सेंट होगा, इसमें है प्रेजेंट होगा। Enzymes of Calvin cycle present, इसमें क्या होगा, प्रेजेंट होगा। इसके बाद लिखते हैं इसमें कार्बोहाइड्रेट एब्सेंट होता है, कार्बोहाइड्रेट और एब्सेंट, और इसमें जो होगा कार्बोहाइड्रेट क्या होगा, प्रेजेंट होगा। कार्बोहाइड्रेट इसमें क्या होगा, प्रेजेंट होगा। छोटा छोटा लिखे।
आज डंटार निकलल है, डंटार चला था कि चलने वाला था? नहीं चलेगा, कब चलेगा? नेक्स्ट क्लास में। किसका फोन छिनाया है? कौन था जी? इसका, तुम्हारा जी? चल गया, फोन छोड़ के भाग गया। <laughs> बताओ। देखो दिक्कत कब होता है ना कि इतना मेहनत से पढ़ाते हैं और पढ़ता नहीं, अब फोन चला रहा है तो दिक्कत तो होगा ही। हैं? कौन चाहता है कि मेरा बच्चा पढ़े लिखे नहीं, बिगड़ जाए? हैं? कोई चाहेगा? वही बात है। क्या हुआ? पड़ोसी सोचेगा नहीं? अरे पड़ोसी थोड़े सोचता है वो अपना बारे में कि मेरा बच्चा बिगड़ जाए, अगल बगल ने सोचेगा। अरे पड़ोसी सब क्या होता है, दूसरे के बारे में सोचता है। हम क्या बोले, कौन चाहेगा कि अपना मेरा बच्चा बिगड़ जाए, तो पड़ोसी थोड़े सोचेगा कि ये मेरा बच्चा बिगड़ जाए, ऐसे तो। लेकिन यहाँ बच्चा कहता है कि हम बिगड़बे करेंगे, है ना? है नहीं ना कहता है, यही तो है ना। चलो देखो इसमें क्या लिखें, सिंपल सा है, इसमें ज्यादा कुछ दिमाग लगाने वाला है नहीं। <clears throat> देखो मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट और एक है बंडल शीथ क्लोरोप्लास्ट, दोनों क्लोरोप्लास्ट ही है। क्लोरोप्लास्ट एक लिखे हैं मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट और दूसरा बंडल शीथ क्लोरोप्लास्ट, ये दोनों मिल करके होता है ना, जो हम लोग अभी जो पढ़ने वाले हैं C four cycle, C four cycle ये दोनों मिला के होगा, है ना, दोनों में होता है। <clears throat> इसीलिए दोनों को हम लोग पहले समझ लेते हैं। अगर हम वहां पर डायरेक्ट लिख देंगे तो फिर कहेगा सर क्लोरो ये मेसोफिल क्या होता है, मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट क्या होता है, ये क्या होता है। इसीलिए हम सोचे पहले इसको लिखा दिए और उसके बाद वो पढ़ लेंगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा। तो देखो इसमें क्या लिखे, मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट है दोनों, और ये है बंडल शीथ क्लोरोप्लास्ट और ये है मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट। दोनों में अंतर क्या है, दोनों में देख लो थोड़ा सा, चार पॉइंट लिखे, छोटा छोटा पॉइंट है। पहला पॉइंट है smaller in size, larger in size. इसका मतलब है कि ये दोनों की बात कर रहे हैं तो ये दोनों में सोचेंगे हम लोग तो इसका साइज इसके तुलना में क्या होगा, छोटा होगा, और उसका साइज इसके तुलना में क्या होगा, बड़ा होगा। इसीलिए उसमें लिखे हैं लार्जर इन साइज और इसमें लिखे हैं स्मॉलर इन साइज। अगला पॉइंट लिखे ग्राना प्रेजेंट और उसमें लिखे हैं एब्सेंट। ग्राना क्या होता है, जो थाइलाकॉइड का जो ग्रुप होता है, थाइलाक्वाइड का जो ग्रुप होगा, ग्रेनम वहाँ लिखे थे, ग्रेनम या ग्रेना एक उसी को बोलते हैं। <coughs> तो इसमें ग्रेना क्या होगा, प्रेजेंट होगा, और इसमें क्या होगा, एब्सेंट होगा। सिंपल सी बात है, समझ में आ रहा है। उसके बाद लिखे enzymes of Calvin cycle absent. तो इसमें क्या होगा, मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट में जो कैल्विन साइकिल में जो भी एंजाइम इन्वॉल्व होता है, लिखाए थे ना रूबिस्को एंजाइम सब सारा कुछ लिखाए थे, तो उसमें जो एंजाइम प्रेजेंट होता है यहाँ पर, इसमें क्या होगा, मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट में वो एंजाइम क्या होगा, एब्सेंट होगा, और वो एंजाइम इसमें क्या होगा, बंडल शीथ क्लोरोप्लास्ट में प्रेजेंट होगा। कैल्विन साइकिल वाला में जो एंजाइम है वो एंजाइम मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट में एब्सेंट होगा, और इसमें क्या होगा, बंडल शीथ क्लोरोप्लास्ट में प्रेजेंट होगा। उसके बाद लिखें कि इसमें जो मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट है, कार्बोहाइड्रेट इसमें क्या होता है, एब्सेंट होता है, और उसमें क्या होगा, बंडल शीथ क्लोरोप्लास्ट में कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट होगा। सिंपल सी समझ में आ रहा है। पहला इसका साइज छोटा होगा और उसका साइज बड़ा होगा। इसमें ग्रेना क्या होगा, प्रेजेंट होगा, उसमें ग्रेना एब्सेंट होगा। इसमें जो कैल्विन साइकिल में जो एंजाइम यूज हुआ था इसमें क्या होगा, एब्सेंट है, उसमें क्या है, प्रेजेंट है। इसमें कार्बोहाइड्रेट एब्सेंट है और उसमें कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट। बस सिंपल सा। अब हम लोग इसका साइकिल बनाते हैं कि साइकिल है किस तरह का, किसके बाद क्या बनाता है, नहीं बनाता है, किस तरह से। जैसे हम लोग पिछले सी थ्री साइकिल में हम लोग देखे थे उसी तरह का इसमें भी है, थोड़ा सा देख लेते हैं क्या है नहीं है, समझा। चलो लिखते हैं। इसका हिंदी नहीं लिखा है, समझ में आया ना जी? इसमें उस टाइप का नहीं था इसीलिए नहीं लिखा है। देखो होता है कि लंबा सा रहता है तो थोड़ा सा लिखा दो। देखो हल्ला नहीं करेगा और ध्यान से इधर देखेगा। चलो यहाँ देखो, पेप है सबसे पहला कार्बन डाइऑक्साइड का रिसेप्टर को एक्सेप्टर कौन है? अरे एक्सेप्टर कौन है कार्बन डाइऑक्साइड का? पीईपी, फॉस्फोइनॉल पायरुविक एसिड, यही है ना। तो यहीं से हम लोग जैसे उसमें था रूबी आर यू बी पी था तो वहीं से स्टार्ट किए थे, यहाँ भी वहीं से। देखो यहाँ पीईपी यही था, और इसमें कार्बन कितना है, तीन कार्बन, तीन कार्बन, और इसमें क्या चाहिए, CO2 acceptor है तो CO2 होगा और प्लस H2O होगा। अब इसमें क्या होगा, यहाँ पर एक एंजाइम प्रेजेंट होगा, कौन एंजाइम, PEP carboxylase, PEP carboxylase, पीपी का मतलब फॉस्फोइनॉल पायरुविक एसिड कार्बोक्सिलेज। समझ में आ रहा है? ये एंजाइम इसमें क्या होगा? इन्वॉल्व होगा। और ये क्या बनाता था? अभी हम लोग देखे थे, क्या स्टेबल प्रोडक्ट बना? O A A oxalo acetic acid. इसमें कार्बन की संख्या कितना? <coughs> चार। ऐसे भी तीन इधर है, एक कार्बन ये इधर आ गया, चार कार्बन। समझ में आ रहा है? चार कार्बन हो गया। इस साइड लिख देते हैं इसको, चार कार्बन। अब इससे क्या होगा? अब इससे क्या बनेगा? मैलिक एसिड बनता है। इधर ध्यान दो, इससे बनेगा मैलिक एसिड, मैलिक एसिड। और यहाँ पर, यहाँ पर एक चीज बनता है, क्या बनता है? एन ए, इधर से पहले यहाँ देखो, N A D P H plus H plus, यही ना। और इससे क्या बनता है? N A D P plus, यही बनता है, N A D P plus ये बनेगा। अब मैलिक एसिड देखो, ए यहाँ देखो, ये जो प्रोसेस होता है ये किसमें होगा? मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट में होता है। अब मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट में ये जैसे ही होगा तो ये मैलिक एसिड अब इस मेसोफिल से के बाद कहाँ पहुंचेगा? बंडल शीथ सेल में पहुंचेगा, या बंडल शीथ क्या था? क्लोरोप्लास्ट, वहां पहुंचेगा। अब वहां जाने के बाद ये क्या करता है, यहाँ हम अलग से ढांचा इसका बनाएंगे, है ना। अभी देखो, अब ये पहुंचा कहाँ? ये पहुंचा मैलिक एसिड, अब पहुंच गया बंडल शीथ क्लोरोप्लास्ट में। यहां भी लिख देते हैं maleic acid, maleic acid, maleic acid में भी कार्बन की संख्या कितना? इसमें चार है तो इसमें भी चार, इसमें भी चार कार्बन होगा, चार चार कार्बन होगा दोनों में। अब देखो, अब ये मैलिक एसिड से बनता है, क्या बनेगा? बनता है पायरुविक एसिड, पायरुविक एसिड बनेगा। और इसमें एंजाइम काम करता है oxidative decarboxylase, oxidative decarboxylase, carboxylase, ये एंजाइम इसमें आएगा और मैलिक एसिड में को चेंज कर देगा किसमें? पायरुविक एसिड में। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर CO2 बाहर निकलता है। यहाँ देखते जाना, यहाँ कंफ्यूज नहीं हो जाए। देखो CO2 बाहर निकलेगा। अब CO2 बाहर निकलने के बाद ये कैल्विन साइकिल में जाता है। यहाँ लिखते हैं, इसको थोड़ा सा ऊपर करने दो, रुको।
अब यहाँ से ये जाएगा कहाँ? कैल्विन साइकिल में जाता है। यहाँ देखो, ये लिखे कैल्विन साइकिल, कैल्विन साइकिल में आया। और कैल्विन साइकिल में क्या क्या लगता है? इधर थ्री एटीपी, अरे वहाँ देखे थे ना कि क्या क्या लगा, थ्री एटीपी, दो N A D P H plus H plus ये लगा था। और उसके बाद इससे क्या निकला था, क्या बना था? हेक्सोज शुगर बना था ना, एक से क्या बना था? हेक्सोज शुगर बना था, हेक्सोज शुगर बना था। तो ये कैल्विन साइकिल में ये CO2 फिर से गया। अब यहाँ पर क्या होगा, <coughs> और एक निकलता है, है ना, यहाँ से निकलेगा कार्बन, कार्बन कहते हैं दो हाइड्रोजन, टू एच प्लस। अब ये निकलता है तो ये जो है ये बनाएगा क्या, ये, ये बनाता है N A D P plus से ये तोड़ करके ये बना देता है क्या, N A D P H plus H plus ये बनाएगा, क्योंकि ये दो आ गया इसमें। अब ये बनाए। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर देखो क्योंकि एक कार्बन इधर बाहर निकल गया कैल्विन कार, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, और कितना कार्बन था इसमें, चार कार्बन, तो एक कार्बन इधर निकल गया, कितना बचा, अब इसमें पायरुविक एसिड में तीन कार्बन बचा, पायरुविक एसिड में तीन कार्बन बचा। अब इससे फिर, अब ये पायरुविक एसिड ये जो होता है ये किस प्रो, किस कौन सा क्लोरोप्लास्ट में ये होता है, बंडल शीथ क्लोरोप्लास्ट में होता है। देखो जब ये मैलिक एसिड बनेगा और मैलिक एसिड फिर चला जाता है, ये हो रहा है किसमें, मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट में। यहाँ हम लिख देते हैं, सब लिखेंगे। और मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट मैलिक एसिड ये जाएगा कहाँ, बंडल शीथ क्लोरोप्लास्ट में ये मैलिक एसिड आया। और इतना जो प्रोसेस हो रहा है ये प्रोसेस हुआ किसमें, बंडल शीथ क्लोरोप्लास्ट में। अब ये फिर पायरुविक एसिड जाएगा कहाँ, ये जाएगा फिर मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट में जाता है। देखो यहाँ, अब फिर ये आया मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट में, यहाँ लिखते हैं, यहाँ से चूंकि इसमें मिलाना है ना, देखो पायरुविक एसिड को थोड़ा बड़ा करके लिखते हैं। पायरुविक एसिड बनाया, तीन कार्बन है। अब ये पहुंचा, ये पहुंचा कहाँ, पायरुविक एसिड मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट में, पायरुविक एसिड। अब ये मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट से ये क्या बना लेगा, ये बनाता है, है ना, पीपी बनाएगा, यहाँ तीन कार्बन लिखे।
तीन कार्बन इधर लिख देते तीन कार्बन। और ये पहुँच गया, है ना, ये बना लिया, फिर पायरुविक एसिड से क्या बनाएगा? पी पेप बनाएगा, है ना, पेप बना लेगा। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक है, देखो, एडनोसाइन मोनोफॉस्फेट से ये बनाता है एडनोसाइन डाइफॉस्फेट, और एडनोसाइन डाइफॉस्फेट से ये फिर बना लेता है एडनोसाइन ट्राइफॉस्फेट बना लेता है। तो इसमें हम ऐसे लिख देते हैं, जैसे मान लो एक इधर बनाएगा और फिर एक इधर बनाएगा, मतलब यहाँ A M P adenosine monophosphate से ये बनेगा फिर एडनोसाइन डाइफॉस्फेट, और एडनोसाइन डाइफॉस्फेट से एडनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। समझ में आ रहा है? पहले मोनोफॉस्फेट, फिर डाइफॉस्फेट और लास्ट में फिर ट्राइफॉस्फेट बना लिया, और ट्राइफॉस्फेट बन गया, और फिर ये पायरुविक एसिड चल बना लेता है क्या, पेप में कन्वर्ट हो जाता है। अब देखो थोड़ा सा ये जो नीचे लिखे हैं इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं। देखो अब हम पूरा को क्या करते हैं, यहाँ से ये वाला जो हो गया, ये कौन हो गया, ये है तुम्हारा मेसोफिल सेल या मेसोफिल क्लोरोप्लास्ट कह सकते हैं, यहाँ लिख देते हैं मेसोफिल सेल। अब देखो, अब ये नीचे वाला कौन है, नीचे वाला क्या है, तुम लोग एक साथ लिखना यहाँ पर, यहीं से क्या करना ना बता देना। और ये जो है ये बंडल शीथ सेल है, बंडल शीथ सेल। देखो अब समझ में आया इसमें क्या क्या लिखे हैं। इसमें ऊपर अभी हम सी फोर साइकिल पढ़ रहे हैं। सी फोर साइकिल क्यों है, क्योंकि ऑक्जेलो एसिड एसिटिक एसिड बनाता है, और वो इसमें कितना कार्बन होता है, चार कार्बन होता है, इसलिए इसका नाम पड़ा है चार, आ, मतलब सी फोर साइकिल। इसमें पहला एक्सेप्टर सीओ टू एक्सेप्टर है पेप है, पीईपी फॉस्फोइनॉल पायरुविक एसिड है, और ये एक्सेप्ट करके और इसमें एंजाइम पीईपी कार्बोक्सिलेज ये बनाया ओ ए अब इससे क्या मैलिक एसिड बना और ये जो प्रोसेस हो रहा है किसमें, मेसोफिल सेल में। अब ये मैलिक एसिड जाएगा कहाँ, बंडल शीथ सेल में, इसमें आएगा और इसमें अब मैलिक एसिड में है ना ऑक्सीडेटिव डिकार्बोक्सिलेज एंजाइम आता है और ये एंजाइम बनाएगा, इसके मदद से मैलिक एसिड को कन्वर्ट कर देगा पायरुविक एसिड में। इससे कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा और ये कार्बन डाइऑक्साइड निकल करके क्या होगा, कैल्विन साइकिल में इन्वॉल्व होगा और फिर उसमें जो सब बना रहा था थ्री एटीपी इसमें लगता है, two N A D P H plus H plus लगेगा और शुगर आ, मतलब हेक्सोज शुगर ये क्या होगा बनाएगा कैल्विन साइकिल में। वो कैल्विन साइकिल में फिर उतना प्रोसेस करेगा जो हम लोग पिछले क्लास में पढ़े थे ना कैल्विन साइकिल में सारा प्रोसेस, तो यहाँ तो हम सीधे लिख दिए कि कैल्विन साइकिल होगा, फिर उतना सारा प्रोसेस करेगा और तब बनाएगा क्या, हेक्सोज शुगर बनाएगा। अब ये पायरुविक एसिड ये अभी तक जो हो रहा था ये हो रहा था बंडल शीथ सेल में हो रहा था। अब फिर ये पायरुविक एसिड जाएगा कहाँ, मेसोफिल सेल में, और पायरुविक एसिड में यहाँ एटीपी बनेगा, यहाँ पर एएमपी से एडीपी और फिर एटीपी और फिर पायरुविक एसिड से क्या बन जाएगा, पीपी बनेगा, फॉस्फोइनॉल पायरुविक एसिड बना लेगा। अब फिर ये प्रोसेस क्या होगा, ऐसे ही घूमते रहेगा, ऐसे ही चलते रहेगा और इधर हेक्सोज शुगर क्या होगा, बनाते रहेगा, समझा, हेक्सोज शुगर बनाते रहेगा और ये पूरा साइकिल चलते रहेगा दोनों में। तो यही प्रोसेस है, है ना, इसी को कहा जाता है सी फोर साइकिल या इसी को हम लोग बोलते हैं हैच एंड स्लैक साइकिल या डाई कार्बोक्सिलिक एसिटिक एसिड साइकिल, है ना। ये चीज है, समझ में आया, लिख लो इसको। जल्दी बनाओ, जल्दी लिखो।
ए, कौन बात कर रहा है? लिख लिया? तो नहीं लिखा है तो बात क्यों कर रहा है? शांत होके लिखो ना। नहीं पहले बात करता है, लिखो ना। नहीं लिखा अभी तक। अब कुर्सी इधर लाएँगे, इधर बैठेंगे। अरे पहले क्या था ना, चलो रहने दो, लिख लो, लिखो पहले। बोले पहले लिखो उसके बाद बोलते हैं।
बोल रहे थे ना कि हो सकता है कि अगला आ, मतलब अगला क्लास में चैप्टर समाप्त हो जाएगा तो फिर अगला उसके बाद से फिर पढ़ेंगे ना। अरे यही बात बोलना चाह रहे थे। चलो लिखो। लिखा गया? ऊपर कर दे। ऊपर कर दे ना। देखो अच्छा एक बात बताओ। इसमें इसमें देखो अच्छा बताओ इसमें कितना एटीपी का बन रहा है? तीन को तो इधर है और एक इधर है। देखो, यहाँ एएमपी से एडीपी और एटीपी दोनों बन रहा है, इसीलिए इसको हम लोग दो काउंट करेंगे। एडीपी या फिर एटीपी दोनों बन रहा है तो दो दो काउंट करेंगे यहाँ, क्योंकि एएमपी से दोनों ना बन रहा है तो दो काउंट करेंगे और तीन को इधर तो तीन और दो पाँच एटीपी इधर काउंट कर लिए। और ये भी वैसे ही होगा क्या, जैसे पहला कैल्विन साइकिल में हम लोग पढ़े थे, पहले तो कैल्विन साइकिल होता है और ये छह बार होता है ना, तब कार्बोहाइड्रेट बनाएगा, पढ़े थे और छह से हम लोग मल्टीप्लाई किए थे। यहाँ भी क्या होगा, छह बार यहाँ कैल्विन साइकिल है तो छह बार तो यहाँ भी होगा, इसको भी काउंट करना है छह बार। और इसके बाद हेक्सोज शुगर बनाएगा। और बताओ इसमें N A D P, N A D P H जो है दो इधर बन रहा है और छह छह उधर है तो छह को और दो को गुना कर दें कितना हो जाएगा, बारह N A D P H और एटीपी कितना हो जाएगा, पांच को इधर है छह से गुना कर देगा कितना होगा, छह पंचे तीस, तीस एटीपी और बारह N A D P H plus H plus होगा, वो होगा, है ना। ये लिख लिया तो नीचे हम लोग लिखते हैं, लिखो नीचे पॉइंट दे करके लिखता है, लिखो to reduce one molecule of CO2 5 ATP and 2, यहां लिखते हैं and 2 NADPH plus H plus are required. उसके बाद लिखते हैं नेक्स्ट पॉइंट में to produce one molecule of कार्बोहाइड्रेट कितना? कितना करता है? छह से गुना कर देना है और फाइव एटीपी बराबर कितना? तीस एटीपी और इधर six two N A D P H plus H plus, इससे कितना? बारह N A D P H plus H plus, इतना बनाएगा। चलो लिख लो। हाँ ये हो गया सी फोर साइकिल, मतलब सी थ्री साइकिल हम लोग पढ़ लिए थे पिछले क्लास में ही, आज हम लोग सी फोर साइकिल भी पढ़ लिए। अब हम लोग को एक और बच गया है, क्या एक और बचा है? कैम साइकिल, सी ए एम। तो इसमें क्या क्या रिलीज हो, क्या मिलेगा हम लोग को? तो इसमें <coughs> सिक्स तीस ए टी पी और बारह N A D P H plus H plus मिलेगा, है ना। इसको क्या क्या चीज़ की जरूरत है? तो सी ओ टू पाँच ए टी पी और दो N A D P H plus H plus की जरूरत है, और इससे हम लोग को तीस ए टी पी और बारह N A D P H plus H plus ये मिलता है। तो ये हो गया सी फोर साइकिल की कहानी। अब लोग, अब हम लोग पढ़ते हैं कैम साइकिल। क्या बदलेगा? बदलेगा मंजर, मंजिल। अरे यहाँ क्या बदल रहा है देखिए रहा है, है ना। ये सब है देश के भविष्य है। अब देश के भविष्य कैसे बदल रहा है देख रहा है सब, है ना। अच्छा चलो, हमको भी पता है देश के भविष्य है, आगे जाके बहुत बड़ा नाम और करेगा। अरे सही ना बोल रहे हैं, लिखा गया, लिखो सी ए एम, इसको हम लोग बोलते हैं सी एम साइकिल। क्रेसुलेशियन Crassulacean acid acid metabolism. देखो CAM C A M CAM cycle हम लोग लिखते हैं, इसका पूरा नाम है क्रैसुलेशियन एसिड मेटाबॉलिज्म। इसका नाम जो पड़ा है है ना, इसमें एक ब्रायोफाइलम होता है, इसका फैमिली के नाम पर ही पड़ गया है, फैमिली है क्रैसुलेशियन। जैसे प्लांट का अलग अलग फैमिली के बारे में हम बताए भी थे मॉर्फोलॉजी में, है ना, लिलेसी बताए थे, फवेसी बताए थे, बड़ा, है ना, बड़ा, और क्या बताए थे, तीन फैमिली बताए थे ना, फवेसी था, एक लिलेसी था, एक सोलेनेसी था, है ना, तीन फैमिली बताए थे प्लांट का। उसी तरह से ये भी एक फैमिली है क्रैसुलेशियन, ये भी एक तरह का क्या है, फैमिली है प्लांट का। और इसी प्लांट में क्या होता है, ये कैम्प साइकिल, इसीलिए इसका नाम ही पड़ गया है, है ना, क्रैसुलेशियन एसिड मेटाबॉलिज्म, इसीलिए इसका नाम पड़ गया है क्या, क्रैसुलेशियन एसिड मेटाबॉलिज्म। ये फैमिली होता है, तुम लोग जो लेट से आया नहीं पढ़ा होगा या फिर वीडियो वीडियो देखा होगा तो उसमें समझ में आगे आ, आ गया होगा। जैसे ए, अर्जुन नहीं पढ़ा है वो देख लेना, प्लांट मॉर्फोलॉजी लिखा होगा, प्लांट मॉर्फोलॉजी का लास्ट वीडियो देख लेना, और लास्ट वीडियो जो भी होगा, सातवां आठवां नौवां दसवां जो भी होगा, लास्ट वीडियो देख लेना। लास्ट वीडियो में फैमिली के बारे में ही बताए थे, फवेसी बताए थे, सोलेनेसी बताए थे, लिलेसी बताए थे। वो फैमिली है, जैसे ई फैमिली नहीं है कि हम लोग का जो फैमिली है अलग अलग फैमिली नहीं, प्लांट का अलग अलग फैमिली होता है, प्लांट का फैमिली है। और उसी तरह से एक ये भी है क्रैसुलेशियन, ये भी एक तरह का फैमिली है। और इसी फैमिली के अंतर्गत जो प्लांट है उसमें ये कैम्प साइकिल होता है, इसीलिए उसी के नाम पर पड़ गया है क्रैसुलेशियन एसिड मेटाबॉलिज्म। समझ में आ रहा है इसी में। तो इस, होता क्या है, इस सारा चीज हम लोग देखते हैं इसमें। तो हेडिंग लगा दिया और हेडिंग लगाया तो नीचे से अपना लिखेगा, लिखो first reported in reported in Bryophyllum भाई कौन बात कर रहा है? आंसर लिखो ना, लिखा फर्स्ट रिपोर्टेड इन ब्रायोफाइलम, और यही ब्रायोफाइलम जो है किसके अंतर्गत आता है? क्रैसुलेशियन के अंतर्गत आता है, क्रैसुलेशियन के अंतर्गत आता है। और ये क्या है? फैमिली है, प्लांट फैमिली है, है ना, फैमिली है क्रैसुलेशियन। और इसी क्रैसुलेशियन के अंतर्गत कौन आता है? ब्रायोफाइलम आता है। ये प्लांट का नाम है ब्रायोफाइलम, और क्रैसुलेशियन फैमिली का नाम है, और इसी फैमिली के अंतर्गत आता है ये, और इसी प्लांट पर सबसे पहले बताया गया। समझ में आ रहा है? कैम साइकिल होता है, ये बात लिख लिए। अब इस और कौन कौन से प्लांट है, एक और लिखते हैं हम लोग, दो प्लांट और है। ऑल्सो लिख लेते हैं, यहाँ लिख लेना, also found in, found in Opuntia, और एक प्लांट है, देखो अपुंसिया प्लांट है, इस पर भी किया था, और एक कालन कोई, क्या पड़ेगा इसको, कालन कोई, ये प्लांट का नाम है। तो अपुंसिया, कालानकोई और एक है ब्रायोफाइलम, इस सारा चीज पर इन्होंने एक्सपेरिमेंट इस पर किया गया था। और इस प्लांट में क्या होता है, किस तरह से होता है साइकिल, सारा हम लोग पढ़ते हैं। पहले यहाँ तक लिखो, लिखा गया तब तक कुछ है ही नहीं तो लिखाएगा नहीं, लिखो, इसमें लिखते हैं, पॉइंट दे करके लिखना। लिखो C A M crassulacean acid metabolism cycle, cycle found in, found in succulent plant that is, hey, answer लिखो ना, क्या ले कर रहे इतना नजदीक में बैठा बोल रहे हैं तो समझ में नहीं आ रहा है।
Xerophyte, that is xerophyte is thick fleshy, thick fleshy leaf and, and stomata, and stomata. इसी में लिखना open at night, stomata open at night, रात में ओपन होता है, at night and, and close during day, दिन में क्लोज हो जाता है। कॉल्ड, कॉल्ड एस्को, एस्कोटो एक्टिव, एस्कोटो एक्टिव, एस्कोटो एक्टिव। लिखा गया। अरे लिखा गया, लिखो, हिंदी लिखते हैं इसका। लिखो CAM cycle, C A M, CAM cycle, CAM cycle मरुस्थलीय पौधों, मरुस्थलीय पौधों में होता है क्योंकि, मरुस्थलीय पौधों में होता है क्योंकि, लिखा क्योंकि, क्योंकि उसकी पत्ती, उसकी पत्ती फ्लेसी मतलब क्या होता है, गुद्देदार, उसकी पत्ती गुद्देदार, उसके पत्ती, आए लिखो, उसके पति, अरे पति पत्नी वाला पति नहीं है, लिखा उसके पति ए गुद्देदार और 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 एस्टोमाटा और एस्टोमाटा एस्टोमाटा, लिखा एस्टोमाटा, ए एस्टोमाटा रात के समय, रात के समय, रात के समय बंद हो जा, एक सेकंड, रात के समय खुलता है ना, ओपन, रात के समय खुलता है और रात के समय खुलता है और और दिन में, दिन में बंद हो जाता है, दिन में बंद हो जाता है, इसलिए इसे एस्कोटो एक्टिव कहते हैं, इसलिए इसे एस्कोटो एक्टिव कहते हैं, इसलिए इसे एस्कोटो एक्टिव कहते हैं, इसलिए इसे एस्कोटो एक्टिव कहते हैं। लिखा गया। अच्छा देखो इसमें क्या लिखे हैं, सबसे पहला बात याद रखना, कैम साइकिल हम लोग पढ़ रहे हैं, एक फैमिली के द्वारा, फैमिली <coughs> में होता है, कौन सा फैमिली का नाम क्या है, क्रेसुलेशियन, और क्रेसुलेशियन फैमिली है, इसी फैमिली के अंतर्गत ये कैम साइकिल होता है, इसीलिए इसका नाम ही पड़ा है क्रेसुलेशियन एसिड, एसिड मेटाबॉलिज्म, है ना, इसमें होता है। और ब्रायोफाइलम में देखा था जो फैमिली क्या था, क्रेसुलेशियन है, और उसके अलावा भी देखा गया है ओपुंसिया और कैलेनकोई में, है ना, ये प्लांट का नाम है, इसमें देखा था कैम साइकिल होता है। एक और लिखे नीचे हम लोग, कैम साइकिल जो होता है ना, पाया जाता है सकुलेंट प्लांट में, सकुलेंट प्लांट में पाया जाता है। तो सकुलेंट प्लांट क्या होता है, तो सकुलेंट प्लांट होता है जो जेरोफाइट होता है। जेरोफाइट का मतलब जो मरुस्थल में रहता है, <coughs> मरुस्थल में पाया जाता है। तो मरुस्थल में रहता है, उसमें क्या होता है, उसका जो लीफ होता है वो लीफ क्या होता है, काफी फ्लेशी होता है, गुद्देदार टाइप का होता है, देखा होगा। आ, नागफनी सब देखा है, कैक्टस, कैक्टस में लीफ देखा है, कैक्टस में लीफ होता ही नहीं है तो देख कैसे लिया, नहीं होता है उसमें लीफ, लीफ के जगह उसमें क्या होता है, कांटा होता है। <clears throat> देखो इधर, तो फिर भी उसका जो भी प्लांट होगा ना, उसका लीफ जो होगा काफी मोटा टाइप का होता है, है ना, गुद्देदार टाइप का होगा। क्यों होता है, इसका कारण है क्योंकि उसमें वहां पर पानी कम मिलता है, पानी क्या होगा, पानी कम मिलता है। <clears throat> और देखेगा जो भी प्लांट होगा उसमें लीफ भी कम रहता है, लीफ क्या होगा, कम रहे, क्यों, क्योंकि अब इतना ज्यादा धूप आता है तो धूप के कारण उसका वेपर बन के सारा वाटर क्या होगा, बाहर निकल जाएगा, जिसके कारण उसमें पानी की कमी होते रहेगा, इसीलिए उसमें लीफ भी क्या हुआ, कम होता है। तो देखो इसमें एक और खासियत क्या है कि इसका जो एस्टोमाटा होता है, <clears throat> ऐसे नॉर्मली क्या होता है, जनरली हम लोग की तरफ़ जो प्लांट है उस प्लांट में एस्टोमाटा दिन में खुलती है और रात में बंद हो जाती है, है ना। क्योंकि दिन में उस लाइट लेता है, लाइट के कारण क्या होगा, लाइट लेगा और एयर CO2 लेगा। एयर लाइट तो हालाँकि उस एस्टोमाटा के द्वारा नहीं लेता है, किसके द्वारा लेता है, लाइट तो क्लोरोफिल डायरेक्ट एब्जॉर्ब कर लेता है, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड जो लेगा एस्टोमाटा के द्वारा लेता है और ऑक्सीजन क्या होगा, छोड़ेगा। तो दिन के समय खुला रहता है और रात में क्या होगा, बंद होगा। लेकिन वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर चूँकि दिन में अगर खुलता है, दिन में अगर एस्टोमाटा खुला रहेगा तो वेपर बन के ज्यादा पानी क्या होगा, बाहर निकल जाएगा, जिसके चलते क्या होता है, रात को, दिन को बंद रहता है और रात में खुलता है, उल्टा होता है। हम लोग की तरफ क्या होगा, यहाँ जो है, यहाँ पर एस्टोमाटा दिन में खुली रहती है और रात में बंद, लेकिन वहाँ क्या होगा, दिन में बंद रहेगा और रात में खुला रहेगा, ऐसा। इसीलिए उस प्लांट को हम लोग बोलते हैं एस्कोटो एक्टिव कहते हैं। उस प्लांट को क्या बोलेंगे, एस्कोटो एक्टिव कहेंगे। ये था, उसमें भी पाया जाता है। मतलब हम ये बता रहे हैं कि कैम साइकिल जो होता है सकुलेंट प्लांट में भी होता है। क्यों होता है और इस ये प्लांट में क्यों नहीं होता है, क्योंकि वहां रात में स्टोमाटा क्या होगा, खुली रहती है और दिन में बंद। यहाँ पर दिन में खुला रहता है, रात में, इसीलिए यहाँ नहीं, वहां पर होता है। यही बात है। अब ये साइकिल हम लोग बनाते हैं, साइकिल ये होता किस तरह का है, है ना, उस साइकिल को हम लोग समझ लेते हैं। तो चलो साइकिल बनाते हैं किस तरह का होगा। जैसे उसमें बताए थे सी थ्री में, उसी तरह से इसमें भी होता है। अरे सी थ्री का सी फोर में जैसे बताए थे वैसे ही कैम साइकिल में भी होता है। देखो इसमें भी सेम उसी तरह का है, है ना। यहाँ खाली नाइट और डे करना है। पेप है रे, हला नहीं करो। पेप इसमें क्या है, फर्स्ट CO2 acceptor कौन है, पेप, पीईपी। पीईपी का पूरा नाम फॉस्फोइनॉल पायरुविक एसिड। अब इसमें CO2 मिलेगा और जल मिलेगा और ये बना लेगा, क्या बनाएगा, ये भी इसी तरह से <coughs> ऑक्जेलो एसिटिक एसिड बनाएगा। इसमें भी वही एंजाइम, कौन एंजाइम, पीईपी और कार्बोक्सिलेज, कार्बोक्सिलेज ये होगा। और ये बनाएगा क्या, ओ ए ए। इसमें कार्बन, कार्बन कितना, चार कार्बन होगा। अरे सेम वही है, ये यहाँ पर वहाँ पर लिखे थे मेसोफिल और बंडल शीथ, यहाँ पर क्या होगा, अलग डे और नाइट होगा, चार कार्बन होगा। और इससे क्या बनाएगा, इससे बनाएगा मैलिक एसिड, मैलिक एसिड ऊपर तो बना हुआ है ना, है? तो ऊपर बना हुआ है तो हम उसी में खाली चेंज करते हैं। रुको, लिखे हैं, तुम लोग लिख लेना अपना। चलो मेरा मिल गया है ना, चलो लिखो अभी। ए, लिखो ऊपर से वैसे ही। हम अभी आते हैं चेक करने। ये नाइट हो गया और यहाँ दिन होगा, सेम वैसे ही होता है, केवल इसमें चलो इसमें सेम वही चीज है, है ना, इसमें भी वही सेम बनाएगा, पायरुविक एसिड बनाएगा, ये बनाएगा, सारा कुछ वही है। लिखो जल्दी से। वहां पर मेजोफिल के जगह क्या लिखे हैं, केवल नाइट लिखे हैं। तो सी फोर प्लांट में जो मेजोफिल होगा वो बराबर होगा कि कैम साइकिल का क्या, नाइट का। और सी फोर में क्या होगा, जो बंडल शीथ सेल में लिखे थे वो क्या होगा, डे का होगा, कैम साइकिल में डे के बराबर होगा, दोनों बराबर, चूंकि दोनों सेम है इसीलिए दोनों क्या होगा, बराबर होगा। दोनों में सी फोर और कैम साइकिल में बस इतना अंतर है, स्पेस ऑफ टाइम का, समय का और जगह का क्या है अंतर है, बाकी और कुछ है नहीं।
देखो कौन नहीं लिखा है, डंडा लेके थोड़ा घूमते हैं, कोई कोई होगा जो नहीं लिखता होगा, सब लिख रहा है। लिखा गया होगा। अच्छा लिखो, जो नहीं लिखा लिखो। अरे और लिखना है, अभी काहे ले बोरा बिस्तर बंद कर रहा, मारेंगे।
तो तुम लोग करता है गड़बड़। अब समझ लो, उस टाइम जब सर पढ़ा रहे थे और ना हल्ला नहीं करता तो आधा घंटा सर एक्स्ट्रा तो लेते नहीं। अभी हम आधा घंटा मैनेज करेंगे ना। लिखा गया है। अरे ज़्यादा नहीं, दो तीन लाइन इसके बारे में लिख लो ना। अब इसके बारे में नहीं लिखेगा तो फिर कोई क्या फ़ायदा है इसका? तीन चार लाइन लिखना है, इसके बारे में लिख लो, उसके बाद चल जाना। ये बना लिया है ना? लिखो। First CO2 acceptor is PEP, यही ना है। फर्स्ट CO2 acceptor कौन है? पीईपी है। पीईपी का पूरा नाम फॉस्फोइनॉल पायरुविक एसिड। और फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट क्या है? First stable product is O A A, इसमें भी वही बना था, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड है। सिंपल सिंपल टर्म है। लिखो, it has one type of chloroplast, इसमें केवल एक ही टाइप्स का क्लोरोप्लास्ट भाग लेता है, कौन? मेजोफिल। और उसमें क्या था? दोनों था, मेजोफिल और बंडल शीथ था, दोनों था। Mesophyll chloroplast like C three plant, C three plant के जैसा कौन हल्ला कर रहा है? देखो सी फोर मेसोफिल किसके बराबर है? किसके बराबर है? कैम, अरे मेसोफिल ऊपर वाला था ना, तो ऊपर में क्या लिखे थे? नाइट की डे, नाइट। तो सी फोर मेसोफिल किसके बराबर है? कैम नाइट के बराबर है। और सी फोर बंडल शीथ लिखे थे ना, bundle sheath ये किसके बराबर है? कैम डे के बराबर है। C four and CAM differ in differ in space space of time space at time लिखो एट टाइम। और कुछ बताओ। इसमें भी पहले ही जैसा है, पहले ही जैसा नहीं है। इसमें भी CO2 एक्सेप्टर जैसे C4 में था, CO2 एक्सेप्टर वहां क्या था? अरे क्या था? पीपी था ना, क्या है? पीपी फॉस्फोइनॉल पायरुविक एसिड। और इसमें भी फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट क्या बना है? कैम में भी क्या था? OA था। OA का मतलब ऑक्जेलो एसिटिक एसिड। उसके बाद इसमें देखो सी थ्री साइकिल जो हम लोग पढ़े थे, सी थ्री साइकिल में केवल मेजोफिल सेल भाग लेता है। अरे अलग सी फोर साइकिल में आ, मेजोफिल और बंडल शीथ दोनों भाग लेता है, लेकिन इसमें क्या है, केवल सी थ्री प्लांट के जैसा, सी थ्री साइकिल के जैसा ही इसमें मेजोफिल केवल भाग लेगा। उसके बाद देखो क्या लिखे, सी फोर मेजोफिल बराबर होगा किसके, कैम नाइट के, नाइट में जैसा था वैसे ही भाग लेता है। उसके बाद है सी फोर बंडल शीथ किसके, कैम डे के। और सी फोर, ए शांत रहेगा, सी फोर और कैम अलग है, डिफर है स्पेस एट टाइम, मतलब स्पेस जगह का और समय का क्या है, चेंज है। अरे जगह का ना चेंज है, एक सी फोर साइकिल होता है सब में और कैम साइकिल केवल मरुस्थल वाला भाग में होता है, तो जगह का। तो ये था है ना कैम साइकिल। इसमें और है, एक क्लास और होगा तो ये चैप्टर हम लोग का समाप्त होगा। तो आज रहने देते हैं यहीं तक, नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे आगे, ठीक है। निकलो।